सर दोनों पोजिशन्स पर खिलतें ओनेसली बात की जाए ना प्लेइर वो अच्छा है प्लेएसली बात में इसली नहीं कर रहाए है तएयप तायर की साथ है क्यूंकि देखे वहाँ पे उसको उपर्चुनिटी वो डून रहा था और मिल नहीं रही थी किमाद ने उसको मौका दिया या मैनेजमेंट ने दिया बहुत अच्छा डिसीजन लिया और उसने अच्छी ब्रेफ पिर्किट खेली उसकी वज़रे सेलेक्शन हुई उसकी प्लेइर वो अच्छा है सारे सीजन उसने हर फॉर्मेट में रन किया है और अपनी जगा बनाने की कोशिश कर रहा हर जहां भी उपरिटूनिटी दिख लिए उसके इसके इलावा अगर तैयब ताहर जैसे खुर्रम कहने हैं कि वो फ्लेक्सिबल हैं वो कहीं पर भी खेल सकते तो और शान मसूद भी हैं तो इतने सारे ओपनर्स क्या सारे छेलेंगे तीन तो मैच है 24, 26 और 27 बिसमिल्ला इर्मान ररेम थैंकियो अग्वाल भाई मुझे लगता है कि अगर हम पास में जाएंगे थोड़ा समय आपको पास में लेकर जाएंगे तो एक टीम में हमारे 6, 6, 7 साथ ओपनर भी खेले हैं ठीक है मेरे साथ अभी डुमेस्टिक में मेरी टीम का हिस्सा थे वहाँ पे वो चोथे, पांचवे, चोथे, पांचवे नंबर पे जाके ज्यादा खुला खेल रहे थे तो वो ओपनर है नहीं हारिस की जहां आप बात करें हारिस को हम देखेंगे अभी अपने PSL में भी उससे पहले भी वो वन डाउन भी आते रहे वन डाउन भी आके उन्होंने अच्छी परफॉर्मसिस की है शान को हमने देखा है कि वर्ल्ड कप में वो चोथे पांचवे नंबर पे खेल के उन्होंने परफॉर्मसिस की है तो मेरे ख्याल से साही मयूब साही मयूब मुझे लगता है कि खेले वो नीचे हैं तैयब तायड थोरॉली अपनी डिमेस्टी की परफॉर्मसिस पर आया है जो के बहुत अच्छा और काबले दीद इनका डिसीएन है